मूवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्याइक्ट है जिसका नामें डग यह हमसे बाते कर रहा है यह कहता है बच्पन में जब आप होते हो तो आपको अलग-अलग चीज़े खही जाती है कि life easy नहीं है आपको हमेशा बहुत ही hard मेहनत करने बढ़ती है उसके बाद कुछ भी मिलता है पर डग हमसे कहता है कि summer मुझे ऐसा नहीं लगता मैं कुछ भी कर सकता हो इस तरह से हो feel करता है डग अपने parents के साथ उसके lake house में चुट्टे बनाने के लिए आता है डग intelligent होता है और हमेशा अपने books में रहता है उसके parents के सला देते हैं कि इस summer तुम ज़र enjoy करना डग का एं फ्रेंड भी होता है जो lake के बास एक बार में काम करता है डग अपने friends से मिलता है उसका friend कहता है कि इस बार summer में बहुत सारी लड़की आई है हम बहुत मज़े कर सकते हैं यह दोनों इस चुट्टियों को लेकर बहुत ही excited होते हैं इसके बाद हम बार में देखते हैं कि वहाँ एक शेरीफ है जो शेरीफ है इसे टाउन में सब लोग जानते हैं और यह बहुत ही friendly type का भी है इसे टाउन को safe रखने है और टाउन की इज़द भी maintain रखने है इसके लिए और कुछ भी जरा out of the way भी जा सकता है पर फिर भी और आल यह अच्छा गारेटर होते है डग के neighbor में एक house है जो अबी खाली है पर एक दिन डग काम से घर पर आता है तब उस घर पर कोई आय हुए है एक millionaire जिसका नाम है Elliot और उसकी वाइफ लीना यह घर देख रहे है लीना बहुत beautiful है तो डग अपनी खिड़की से लीना को check out करता है लीना को और भी करीब से देखने के लिए डग बहार आ जाता है और अपनी cycle वो repair कर रहा है जब pretend करता है नेक सिन में हम देखते है कि डग और उसका friend एक जगा ready करते है वहाँ पर bed वगरा वह लगा कर रहा थे यानि ये लेटकियों के साथ वहाँ hangout कर सकते है millionaire जिसका नाम था Elliot जो घर देख रहा था उसने अब ये घर buy कर लिया है डग जब काम से घर आता है तो डग के parents इस millionaire यानि की Elliot से बात ही कर रहे है Elliot ने अभी अभी house buy किया है तो उससे वो जान पैचान बना रहे है डग भी यहा आता है और Elliot से मिलता है Elliot के पास एक शानदार बोट है इनी बातों बातों में डग के parents कहते है कि डग को बोट के बारे में बहुत कुछ पता है actually डग के grand father के पास बहुत बड़ी बोट थी डग उस बोट को repair करने में उनकी मदद करता था इलिएट को भी उसके बोट के लिए help चाहिए तो डग को केता है क्या तुम मेरे लिए काम करोगे और डग भी इसके लिए मान जाता है नेकस दिन सुबा जब डग इस बोट पर काम कर रहा होता है तब हम वहाँ लीना देखते है लीना बात करकर बाहर आती है और डग उसे check out करता है लीना फिर से shower के लिए वहाँ जाती है और डग उसे देख सकता है तब है वहाँ इलियेट आता है डग से बुछता है कि बोट केसी है डग केता है कि इस पर में काम कर सकता हो ये दोनों ज़रा बारियन करते है और working hours और उसका payment ही decide करते है अब इलियेट एक दू दिनों के लिए बाहर जाने वाला है वो डग को कहता है कि बोट को लेकर मुझे disturb मत करना राद में डग जब अपने room में सोय हुआ होता है तो उसे कुछ आवाज याती है लीना और इलियेट जगड रहे है और इलियेट लिना को मार रहा है नेक्स्ट मॉर्निंग डग और इलियेट फिर से बोट के हमिलते है जहाँ पर बोट रखी है इस बेव पर एक security guard है जो बहुत ही strict है विदाउट इलियेट के identity उसे इंटर नहीं होने देता डग और इलियेट जब बोट पर होते है तो डग इलियेट से बुछता है तुम इतने बड़े millionaire हो इतने सारे पैसे तुमारे पास आये कैसे इलियेट कहता है कि मैं stock investor हूँ जब सब लोगों को लगता है कि इन stock में invest करना बहुत ही risky है तो मैं कर डालता हू पूँ इसी वज़े से बहुत सारे पैसे मिल जाते है डग रूमे होता है और फिर से लीना को घर से बाहर जाते होए देखता है थोड़ी देर में लीना की चीख उसे सुनाय देती है वो जल्दी से बागता है और लीना के पास आता है लीना की गाड़ी में उसे स्पाइडर दिखा था, इसे वज़े से वो डर गई थी, डग इस स्पाइडर को निकाल देता है, यहाई सिन में हम देखते हैं कि लीना डग के बहुत ही करीब आ गई थी, यह उससे फलर्ट कर रही थी, इसी दिन रात में डग अपने काम से वापस है, तो लीना उसका बहर ही वेट करीक होती है, लीना उसका गर की उसने चावी खो दी, इसे वज़़े से वांदर नहीं जा सकती है, वो डग से help मांगती है, रग भी help करने के लिए चाला जाता है, वो अंदर जाने किलिए कुछ भी वेट ढूड़न नहीं पारा, तो इसलि लिना डग को कुछ सिगनस देती है तो डग लिना को किस करते है और इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो जाते है ये डग का फरस्ट टाइम था सब सुबह ओती है तो लिना रग से कहती है किसी को भी इस चीज के बारे में पता नहीं चलना चाहिए नेक्स डे डग जब अपन सुबह अगर एक दुसरे से मिलते ही रहते है इलेट जब बोट को देखता है तो डग ने बोट पर सही सही काम नहीं किया है तो उसे बहुत डाटता है इलेट उसे कहता है कि मेरी तरह तुम बनो ऐसा मुझे लगता है इसलिए में तुम्हें डाटता हो जब आदमी अच्छ कर रहा है डग कहता है कि अगर आपको लगता है कि कोई आपको एप्रीशेट करें तो उन्हें वी उस तरह से रिस्पेक्फुली ट्रीट करना चाहिए यह कंवर्सेशन यहीं एंड हो जाती है हम फिर से लीना और डग बेड में दिखते है लीना डग से यह दिए कभी-कभी मुझे लगता है कि हम जो कर रहे है एक गलत कर रहे है तुमारा यूथ में चुरा रही हूँ डग कहता है मैं खुश हूँ मुझे कुछ वी फरक निपड़ता यहाँ पर डग लीना के पहर पर एक हाफ अप हार्ट देखता है इसके बारे में डग उसे पुछता है तो लीना डग से कहती है कि इलेट बहुत ही डेंजर साथ में है हमें बहुत ही छूपकर रहना पड़ेगा एक दिन इलेट लीना और डग को लेकर बोट पर आता है लीना बोट का फ्लाप ओपन करकर इलेट को मारने के कोशिच भी करती है पर इलेट इसे नोटीस नहीं करता जब इलेट जरा बोर्ड में बीजी हो जाता है तो लिना डग से कहती है कि वो अब इलेट के साथ नहीं रह सकती है लिना के बोड़ी पर एक मारक है जिसका मदलब है इलेट ने उसे बहुत मारा था रात में लिना डग को हस्पिटल बुराती है इलेट ने आज उसे बहुत मारा है डग कह और लीना उससे बात में घर पर आने के लिए Epic बहूं इया Ben लिना कहती है कि वो मुझे बहुत मार रहा था। इंपल्स में आकर उसके सर पर उसने फायर इंस्टुकेशर से हमला किया। डग बहुत ही डर जाता है। वो कहता है कि पुलिस को हमें यह सब बता देना चाहिए। लिना इसके लिए नहीं मानती। वो कहती है इलेट की फैमिली बहुत ही पावरफुल है। वो कभी भी नहीं चाहिएंगे कि कोड में बात जाए कि इलेट मुझे मारता था। यह सब ब्लेम वो मुझे पर ही लगा देंगे। डग कहता है कि हम मैं इसे हैंडल नहीं कर सकते। इना कहती कि सच कह रहे हो तुम अभी भी बच्चे ही हो और मैं तुम पर यह सब responsibility नहीं डाल सकती है। इसके बाद डग भी इसे cover करने के लिए मान जाता है। डग लीना सकता है जिस तरह से सब कुछ चल रहा था इसे तरह से हम normal behave करेंगे। डग अपने काम के लिए जाता है। रात में घर पर वापस आता है। वो एक plan बनाता है। इलेट की तरह dress up करता है और boat के पास जाता है। boat जहार रखी हुई है वहाँ में पता है कि एक strict security guard है। डग ने इलेट की तरह ही कपड़े पहने है तो नोटीस तो गरता है पर इसे जाने देता है। इलेट की body boat में डग रख देता है आगे चल के इस boat को आग लगाता है और घर पर आ जाता है। नेक्स दिन पुलिस को body मिलती है और लिना को खबर देने के लिए हो जाते है। रात में डग अपने friend के साथ बार में काम कर रहा है। वहाँ पुलिस officer भी आय हुए है। शेरिफ सरसे बात कर रहा होता है। तब ही डग को यहाँ पता चलता है कि लिना को insurance से 10 million dollars मिलने वाले है। इसकी investigation करने के लिए insurance detective भी आने वाली है। यह बहुत strict है। नेक्स डेइ insurance detective शेरिफ से मिलती है। इसका यह बहलाई कैसे और यह inexperienced है। यह शेरिफ तुरन जान लेता है। शेरिफ सब cooperation करने के लिए भी ready है। लिना को भी investigation करने के लिए पुलिस station में बुलाया जाता है। यह direct to लिना से उसके marriage कैसी चल रहे थी। इसके बारे में बूशती है। लिना नहीं यह सब किया है। इस तरह से direct to इसी investigation करती है। लिना इस पर चिर जाती है और उसके lawyer के साथ वो चली जाती है। हमने previous में देखा था कि security guard ने notice किया है कि Doug Elliot की तरह dress up करके जा रहा है। उसे लगा था कि Doug Elliot ही है। वो sheriff के पास जाता है। वो कहता है कि मुझे लगता है कि उस दिन boat पर Elliot नहीं था तो और कोई था। शेरिफ और भी investigation करने के लिए guard को ले जा रहा होता है। यह gas station पर रुखते हैं तब वहाँ Doug भी है। डग शेरिफ के बास सुन लेते हैं और security guard से बात करने लग जाता है। यह guard उसे कुछ भी नह होने लगते हैं। शेरिफ नोटिस करता है कि इस घर से डग का bedroom दीखता है। इसका मतलब है Doug लिना को देख सकता था। यही घर की investigation करते हुए डग को ब्रोकन खिडकी मिल जाती है। प्रिवेस में आपने देखा है कि डग नहीं यह खिडकी तोड़ी थी और वह injured भी हो प्रेंपल विक्रह अ उसरे ले लेते हैं। डग को भी investigation करने के लिए पुलीस लेकर जाते हैं। डग को You ground के बारे मिलेट्ट बहुत सारा ॥ा ड्रिंक करता था। डीडक के अनुशता है। जाता बता नहीं। रीड़े sind and you अगर तुम कोई चुपा रहे हो तो तुम पर भी सिरियस चार्जेस लग सकते हैं डग के पैरेंट यहां ओफेंड हो जाते है और डग को लेकर चले जाते हैं डग को यहां पता चलता है कि लिना पुलीस को बता रही थी कि उसे कोई स्टॉक कर रहा था यानि कि उसका कोई पीछा कर रहा था डग को फेले ना उनकी सिगरेट जगा पर मिलने के लिए बुलाती है यह वही सिगरेट जगा है जो डग ने और उसके फ्रेंड ने रेडी की थी डग ना इसे पुछता है तुमने ऐसा क्यों कहा कि तुम्हारा कोई पीछा कर रहा था डग ना कहती है मिए उससे बहुत सारे सवाल वो पुछ रहे थे इसलिए हमेने कुछ भी पता दिया दिना डग से कहती है, हम दोनों में कोई भी relationship था, यह हमें छुपा कर रखना है, इसलिए उनके cell phone वो डग को destroy करने के लिगे थी है, डग ये cell phone इसी घर में छुपा कर रख देता है, डग दिना से पुछता है कि अब हम दोनों का क्या होगा, दिना बोलती है कि अगरे साल तु ले जा रहे होते है, तो डिरेक्ट डग से कहती है, कि मुझे पता है कि क्या हुआ है, लिना तो यह फसाना चाती है, तुमारा बर्ट खिर्की से मैच होगा, और लिना ने कहा था, कि उसका पीच्छा कोई कर रहा था, इन सब evidence को लेकर हम conclude कर सकते है, कि तुमने ही इलिएट को मारा है, तुमारे पास अभी भी time है, तुम सब को सच बोल दोगे, तो तुम यहाँ से निकल सकते हो, इलिएट बहुती डर जाता है, और वो investigation के लिए अब नहीं आना चाता, वो directly अपने friend के पास आता है, उससे सब को सही सही बोल देता है, उसका friend बिस पर believe करता है, उसक शेरिफ डग को बिठाता है, और कहता है, कि अभी भी तुम्हें कुछ भी कहना हो, तुम उससे कह सकते हो, मैं तुम्हें कुछ भी होने नहीं दूंगा, जब डग लीना के साथ था, तो वहाँ के gardener ने इन दोनों को देख लिया था, उस gardener से शेरिफ को सवाल पूछने के लिग कहकर चला जाता है, जब शेरिफ और डग बात करे थे, तभी शेरिफ ने डग को पानी दिया था, इस ग्लास में इसे शेरिफ फिंगर प्रिंस निकाल लेता है, डग जब घर पर आता है, उसके पैरेंट्स को लीना की अंडर्वेट डग के पास मिली थी, डग उन्हे सब को सच-चच बता देता है, तो गहता है कि मैंने मैडर नहीं किया है, तभी वहाँ हमें शेरिफ आता हुँँआ दिखता है, शेरिफ को अभी-अभी न्यूज मिली है, और विंडो से डग का बलेट सैंपल मैच किया है, डग डर जाता है, लीना से मिलने के लिए फिर से लेक हाउस पर आता है यहाँ पर वो फोन चेक करता है पर लीना ने अल्डेडी वो वहाँ से गायब कर दिये है एक दूसरे से बात कर रहे है तो यह वहाँ पुलिस आ जाते है लीना अचानक से अपने कपड़े फाट देती है और इसा प्रिटेंड करती है कि डग उसके साथ जबरदेश्दी कर रहा था अब सब कुछ एविडन्स पुलिस के पास है तो उसे अरेस्ट कर लेते है डग शेरीफ से केता है कि मुझे वर बिलीव करो मैंने कुछ भी नहीं किया है अगर तुम मुझे कुछ वक्त दोगे तो यह सब में प्रूव कर सकता हो शेरीफ भी पारने दे रहा था और डग वहां से भाग गया डग डारीकली लीना जहावर रह रही है वहाँ पर पोच्छता है लीना का सब सामान चेक करता है लीना के पास अलग-अलग आईटेंडिटी के पासपोर्ट्स है वहाँ पर उससे फोन भी मिल जाता है अचानक से वह डिक्ट ओक डग. जब लीना और डिक्ट्व वहां से जा रही है तब ही डग नोटिस करता है कि लीना के पेर पर आदा हाट था इसका अलग हाट को फिरेंडीटू की पेर पर है यानकि लीना और डिक्ट्व में इन दोनों में रिलेशनशिप थी और रिक्राःट करता है तो फोन भी अब डिरेक्टू के पास ही है, वो अब बड़े ट्रबल में है और इसके लिए जेल जाएगा, वो उस हैंडकप से बाहर निकलने के लिए और लीना और डिरेक्टू को पगड़ने के लिए बहुत ट्राय करता है, पर इक करने पाता, डिरेक्टू और लीना आगे जा जाते जाते लीना फोन उसे देख कर जली जाती है डि डिडिक्टॵ भी लीना से मिली हुए थी इसाड़े से लीना को इंशूरंस के पैसे म değild मिल जाते है जब तब पुलिस डग को लेने के लिए आते है यह दोनों वहाँ से अलग कंट्रिय में भाग चुके दग गिल्टी नहीं है य। वह फान से पूब कर देता है पर फिर भी थोड़े दिनों के लियूद से जेल जाना पड़ता है फिर सो अपने घर पर आते आ है अब वह हमसे बात कर रहा है वह हमसे कहता है Housing भीदा को में अभी भी लीदा झाइंग।